साल 2013 में बॉक्स ओफिस का हाल खराब ही दिख रहा है फिल्म पठान के आने के बाद लगा था बॉक्स ओफिस का हाल बदल गया है लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि इसके बाद एक के बाद एक कई फिल्में फ्लॉप हुई इस वज़ा से आने वाली फिल्मों ने अलग-अलग स्टेटजी अपनानी शुरू कर दी माई कुछ फिल्मों का क्रेज रिलीज से पहले इतना ज्यादा दिखा कि कुछ फिल्म के मेकर्स ने क्लैश करने से बचने लगे ऐसा में इस साल बॉक्स ओफिस पर आधा दरजन फिल्मों की रिलीज देट बदल दी गए इसमें शारू खाल से लेकर अजे देवगन और ररणवीर कपूर की फिल्में शामिल है इस कड़ी में जो पहला नाम है वो है एनिमल रणवीर कपूर की मोस्ट आवेटेड फिल्म एनिमल पहले 11 अगस्त को रिलीज होने वाली थी लेकिन इसकी तारीख फिल्म गदर टू से क्लैश कर रही थी इस वज़े से मेकर्स ने इसकी रिलीज देट आगे बढ़ानी का फैसला किया हाला कि मेकर्स ने देट बढ़ने का कानल फिल्म के गानों को बताया और का फिल्म पाँच अलग-अलग भाषाओं में आएगी और फिल्म पी अलग-अलग भाषाओं में शूट किया चाएगा इस लिए इसके लिए थोड़ा टाइम चाही जवार शारुकान की फिल्म पठान के बाद जवान का बेसबरी से इंतिजार किया चा रहा है पहले ये फिल्म में 2 जून को रिलीज होनी थी लेकिन इसकी शूटिंग पूरी नहीं हुई और VFX का काम भी पूरा नहीं हो सका इस वज़े से फिल्म की रिलीज डेट 7 सितंबर कर दी गई रौकी और रानी की प्रेम कहानी रडवीर सिंग और आलिया भट की फिल्म में रौकी और रानी की प्रेम कहानी दो बार पोस्ट पोन हो चुकी है क्योंकि ये पहले 11 फर्वरी को रिलीज होनी थी लेकिन शहजादा से क्लैश होने वाली थी तो डेट को 29 अपरेल किया गया लेकिन इस दिन पोनियल सेल्वन 2 रिलीज होनी थी इस वज़े से अब फिल्म की रिलीज डेट 28 जुलाई कर दी गई है प्रोजेक्ट के प्रभास की मोस्ट अवेटेड फिल्म प्रोजेक्ट के को साल की शुरुआत में ही रिलीज होना था लेकिन अमिताब बच्चन को फिल्म की शूटिंग के दौरान चोट लग गई इस वज़े से शूटिंग रुख गई अब ये फिल्म साल 2024 के जनवरी में रिलीज की जाएगी मैदान आजे देवगन की फिल्म मैदान तो सबसे ज़्यादा आठ बार पोस्ट पॉन हुई है क्योंकि ये फिल्म साल 2020 से पोस्ट पॉन होते आ रही है रिपोर्ट के मताबिक इसकी पहली रिलीज डेट 27 नमंबर 2020 सी लेकिन फिर इससे 11 दिसंबर 2020 किया गया फिर 13 अगस से 2021 की गई इसके बाद 15 अक्टूबर 2021 और फिर 3 जून 2022 इसके बाद इससे साल 2023 में पहले फरवरी फिर माई और फिर जून में रिलीज करने की बात हुई लेकिन आदी पुरुश की वज़े से 23 जून की डेट भी चेंज हो गई अब इसकी डेट अभी फिक्स नहीं हुई है योधा सिदाद मलोतरा की फिल्म में योधा पहले 15 सितंबर को रिलीज होनी थी लेकिन फिल्म में जवान की डेट आने की बाद इससे 15 दिसंबर 2023 कर दिया गया हलाकि अभी भी ये तारी साफ नहीं है कि ये रिलीज होगी या नहीं ड्रीम करल 2 आयूश मान खुराना की फिल्म में ड्रीम करल 2 पहले 7 जुलाई को ही रिलीज होनी थी इस फिल्म का प्रमोशन भी शुरू हो गया था लेकिन अब इसकी रिलीज डेट 25 अगस है आदिपुरुश बॉक्स आफिस पर फ्लॉप हो चुकी फिल्म में आदिपुरुश भी पहले 12 जनवरी को रिलीज होनी थी लेकिन इसके VFX की काफी आलोशना होने की बाद इसमें मेजर सुधार किया गया फिर इससे 16 जूल को रिलीज किया गया लेकिन इसके बाद भी फिल्म के डायलोग की वज़े से विरोध जेलना पड़ा और फिल्म में जिजास्टर साबित हो गई